जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका Pankaj Study Centre पर। एक बार मैं फिर संतोष आपका स्वागत करने आ गया हूं। आज हम कक्षा दस का चैप्टर नंबर दो सामाजिक विज्ञान का टॉपिक जिक्र करेंगे, जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। संभावित क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं। हम ऑब्जेक्टिव नहीं, हम सब्जेक्टिव करने वाले हैं और सब्जेक्टिव से ही निकलेगा क्या, ऑब्जेक्टिव। ठीक है, तो आप लोग बने रहिएगा। देखिए यहाँ पे क्या है, कक्षा दसवीं एनसीईआरटी नागरिक शास्त्र अध्याय दो संघवाद, one shot में समझेंगे। ठीक है, और आपको हो सके तो थोड़ी देर आपको लगेगा कि क्या है, क्या कैसे हैं, सब्जेक्टिव पढ़ रहे हैं, तो दिक्कत की बात नहीं, आप सिर्फ दस मिनट रुक जाइएगा, आपको फिर मज़ा आने लगेगा। तो आइए हम समझाते हैं, और उससे पहले हम आपको चलते हैं एक शायरी की ओर। कह रहा है कि काश तुम चाय होती, चाय पर एक चर्चा है, चाय पर एक शायरी है। ठीक है, देखिए कितना बढ़िया शायरी है कि काश तुम चाय होती, कम से कम सुबह और शाम मुलाकात होती, हर सुख और दुख में तुझे याद करते, तुझे चाय समझकर ही प्यार करते, तुम्हें मेरे प्यार का एहसास उस दिन होगा जिस दिन तुम्हें चाय से प्यार होगा। ये खूबसूरत सा पोएम आप लोगों को डेडिकेटेड है चाय पे। अच्छा होगा तो लाइक करिएगा। ठीक है, आगे आइए। संघवाद, संघवाद चैप्टर के अंतर्गत संघवाद में क्या क्या है अब हम जानेंगे, बड़ी डिफिकल्ट आसानी से जानेंगे। ठीक है, आप लोग थोड़ा देर बस 10 मिनट रुक जाइए, उसके बाद आपको मज़ा ही मज़ा आने वाला है। हो सकता है आपको शुरू में बोरिंग लगेगा, लेकिन बोर होके जाना नहीं है, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन भर भर के आते हैं आपके एग्जाम में। कह रहा है कि संघवाद का अर्थ क्या होता है, तो साधारण शब्दों में कहे तो संघवाद संगठित होने का विचार है। संगठित यानी एक जैसे, एक यानी अगर 10 आदमी है तो 10 आदमी अलग अलग नहीं, 10 आदमी एक जगह जब मिलकर काम करते हैं करते हैं तो उसको क्या कहते हैं, संगठन। और संगठन से क्या होता है, संगठित, जो संघवाद के अर्थ में आते हैं। जैसे यहां देखिए संघ, यूनियन, संगठन प्लस वाद क्या होता है, बराबर विचार। यानी दो लोग या दो से अधिक लोग, 500 लोग, सब जब एक विचार, एक एक मत पर आते हैं, एक मंच पे आते हैं, तो वो विचार बन जाता है संगठन के थ्रू। तो I hope कि समझ में आया होगा। यहाँ देखिए स्टेट और यहाँ पे नेशनल के संदर्भ में अगर बात कर रहे हैं तो यानी राज्य, ये क्या है राज्य, और ये क्या है केंद्र। ठीक है, तो राज्य और केंद्र सरकार जब दोनों हाथ मिलाकर और काम करती है तो एक संगठन का रूप ले लेते हैं। और अभी भी नारा चल रहा है बीजेपी का कि डबल इंजन का सरकार, तो इसी का मतलब है कि हमारा स्टेट में भी सरकार रहना चाहिए और नेशनल में भी रहना चाहिए, यानी कि केंद्र में भी रहना चाहिए। ये दोनों मिलकर सरकार करेंगे, उसको क्या कहते हैं, संघवाद। ठीक है, आगे है कि संघवाद। संघवाद एक संस्थागत प्रणाली है जिसमें दो स्तर की राजनीतिक व्यवस्थाओं को सम्मिलित किया जाता है। समझ गए आप, दो स्तर की राजनीतिक व्यवस्थाओं को सम्मिलित किया जाता है। इसमें एक संघीय यानी केंद्रीय, जो ऊपर वाला होता है, ठीक है, ऊपर यानी सबसे ऊपर, यानी केंद्र में सरकार, यानी जो सरकार दिल्ली में कानून बनाती है, जैसे नरेंद्र मोदी की सरकार केंद्र में सरकार है बीजेपी का, स्तर की सरकार, और दूसरी प्रांतीय या राज्य। देखिए राज्य सरकार, और ये क्या है? प्रांतीय भी इसी को कहा जाता है। जैसे केंद्र, ठीक है, आपको हम समझाए थे चैप्टर नंबर फर्स्ट में, पहले क्या आएगा? केंद्र, उसके बाद क्या आएगा? राज्य, और उसके बाद सबसे नीचे स्तर पर जो पंचायत, आप समझिए पंचायत का जो चुनाव होता है और पंचायत के स्तर पर जो देखा जाता है उसको कहते हैं। ये हॉरिजॉन्टल है। क्या है? हॉरिजॉन्टल, यानी वो मीनार है जिसमें पहला कौन है? केंद्र है। सबका मुखिया कौन है? केंद्र है। राज्य का मुखिया कौन है? राज्य है। और पंचायत का, यानी अगर हम बात करें तो केंद्र का मुखिया कौन है? प्रधानमंत्री। ठीक, आपको हम सिंपल वे में समझा रहे हैं, केंद्र का मुखिया कौन है? प्रधानमंत्री। राज्य का कौन होता है? मुख्यमंत्री। राज्य का कौन होता है? मुख्यमंत्री। और पंचायत का अगर बात करें तो इसको आप मान लीजिए मुखिया, ठीक है, कौन होता है? मुखिया। समझ गए? I hope कि आपको ये समझ में आया होगा, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर। कह रहा कि संघीय शासन व्यवस्था क्या है? तो संघीय शासन व्यवस्था में सत्ता का वितरण दो या दो से अधिक स्तर पर किया जाता है, ठीक है। संघीय शासन व्यवस्था जिसमें सत्ता का वितरण यानी कि दो या दो स्तर पर सत्ता का वितरण, जैसे कि सत्ता का मीन समझिए कि मुख्यमंत्री बनना है या प्रधानमंत्री बनना है, तो मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री के आधार पर जब दो आधार में बांटे जाएंगे तो सत्ता का वितरण अगर किया जाएगा, या केंद्र में आप किसी को मंत्री बना दिए तो सत्ता का विभाजन किए, यानी पार्टनरशिप कर लिए, ठीक है। संघीय शासन व्यवस्था सर्वोच्च सत्ता केंद्रीय सरकार है। सर्वोच्च सत्ता किसका है? केंद्रीय सरकार है, एवं उसके विभिन्न छोटी इकाइयों के मध्य में बट जाती है, ठीक है। आमतौर पर अगला पॉइंट है, आमतौर पर इससे एक सरकार पूरे देश में होती है जिससे जिसके जिम्मे राष्ट्रीय महत्व के विषय होते हैं। यानी अगर हम बात करें जैसे अभी केंद्र की सरकार है तो राष्ट्रीय महत्व या राष्ट्रीय चीजों का निर्णय किनके हाथ में है? केंद्र सरकार के हाथ में, यानी माननीय प्रधानमंत्री जी के हाथ में है। यानी माननीय प्रधानमंत्री जो हमारे अभी नरेंद्र दामोदर दास मोदी जी है उनके हाथ में है कि आप राष्ट्रीय स्तर का जिम्मा संभालें और राष्ट्रीय स्तर को क्या करें, आप सुयोग्य बनाएं, राष्ट्रीय स्तर के चीज़ों को क्या करें, संजोग के रखें और राष्ट्रीय विषय पर महत्व दे, जिसमें जिम्मे राष्ट्रीय महत्व के विषय पर महत्व देते हैं। फिर राज्य या प्रांतों के स्तर की बात आती है, केंद्र के बाद किसकी बात आती है? राज्य सरकारें की होती है, जो शासन के दैनिक कामकाज को देखती है। यानी दैनिक मतलब दिन, दैनिक मतलब क्या होता है? दिन, दैनिको दिन मतलब दिन दिन मतलब आज कल परसों, मतलब रोजमर्रे की जो काम होती है उसको देखती है, ठीक। अगला है सत्ता के इन दोनों स्तर की सरकारें अपने अपने स्तर पर स्वतंत्र होकर काम करती है। यानी केंद्र सरकार में मोदी जी स्वतंत्र है, राज्य सरकार में नीतीश कुमार जी स्वतंत्र है, या अगर यूपी के मुख्यमंत्री का बात करें तो योगी आदित्यनाथ जी क्या है? स्वतंत्र है। बहुत बढ़िया। आगे है कि संघीय शासन व्यवस्था की प्रमुख विशेषताएं क्या है। तो संघीय शासन प्रमुख विशेषताएं की बात कर रहे हैं, यहां जोड़ दीजिएगा, विशेषताएं पर ध्यान दीजिएगा क्या क्या है। तो संघीय शासन में सत्ता केंद्रीय सरकार और अन्य सरकारों में बटी होती है। केंद्र और अन्य सरकार में क्या होती है? बटी होती है। केंद्र सरकार राष्ट्रीय महत्व के विषयों पर कानून बनाती है और राज्य सरकारें राज्य से संबंधित विषयों पर। बहुत बढ़िया है। केंद्र सरकार राष्ट्रीय महत्व के विषय पर कानून बनाती है, बहुत बढ़िया। और राज्य सरकार किस पर बनाती है? संबंधित विषयों पर कानून बनाती है। दोनों स्तर की सरकारें अपने अपने स्तर पर स्वतंत्र होकर अपना काम करती है। बहुत बढ़िया लाइन है, देखिए यहाँ पे कह रहा है कि दोनों स्तर की सरकार, अभी हम समझाएं कि केंद्र की सरकार और राज्य की सरकार दोनों अपने अपने स्तर पर स्वतंत्र होकर जब काम करती है, यही क्या विशेषता है संघीय शासन की। संघीय व्यवस्था में दो या दो से अधिक स्तर की सरकारें होती है, ठीक है। संघीय शासन जो होगा वो अकेले का नहीं होगा, एक से अधिक, यानी केंद्र और राज्य के बांटा हुआ या राज्य या पंचायती राज का बांटा हुआ, अलग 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 अपने स्तर पर क्या करेगी, काम करेगी, ठीक है। अलग अलग स्तरीय सरकारें द्वारा एक ही नागरिक समूह का शासन होता है, ठीक है, एक ही नागरिक समूह का, और सरकारों के अधिकार क्षेत्र संविधान से स्पष्ट रूप में क्या है, वर्णित है ये बात को। बहुत बढ़िया। चलिए आगे है कि संविधान के मौलिक परिवधान। देखिए मौलिक, फंडामेंटल, जो आपका मौलिक, मौलिक मतलब समझिए नेसेसरी, एकदम जरूरी चीज। जैसे आपका मौलिक अधिकार है, मौलिक अधिकार मतलब आपका क्या अधिकार बनता है, अपने देश के प्रति क्या अधिकार बनता है या अपने राज्य के प्रति क्या अधिकार बनता है। तो अपने देश और राज्य के प्रति आपका अधिकार है कि अपने देश और राज्य का क्या करे, आप सेवा करें, ये तो मतलब हो गया हमारा कर्तव्य भी हो गया, ये हमारा काम हो गया। अधिकार क्या है, तो मान लीजिए कि कोई राज्य सरकार या केंद्र सरकार कोई फंड लेकर आती है, कोई योजना लेकर आती है, तो उस पर मेरा अधिकार है, यानी हम उससे खोज सकते हैं। अगर महंगाई बढ़ रही है, बेरोजगारी बढ़ रही है, तो उस पर हमारा अधिकार है बोलने का, ये हमारा मौलिक अधिकार के अंतर्गत आता है, ठीक है। तो संविधान में भी मौलिक प्रावधानों के बदलाव का अधिकतर दोनों स्तरों की सरकार की सहमति से संभव हो पाता है, यानी दोनों सरकार, यानी केंद्र और राज्य दोनों सरकारें करेंगी, उससे संभव होता है। अदालतों को अदालतों को संविधान और सरकारों के अधिकारों की व्याख्या करने का अधिकार है। देखिए अदालत यानी सुप्रीम कोर्ट, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट अगर चाहेगी राज्य सरकार या केंद्र सरकार को, ठीक है, अगर गलत पाया जाए तो बर्खास्त कर सकती है, इतना पावर है सुप्रीम कोर्ट को, ठीक है, भारत की अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन। यानी अदालतों को संविधान और सरकारों के अधिकार की व्याख्या करने का क्या है, अधिकार प्राप्त है अदालतों को, ठीक है। कोई कानून लेकर आई जिस पर जनता मान नहीं रही है तो हमारा सुप्रीम कोर्ट जो है उस पर निर्णय देगा, उनके हिसाब से चलेगा, यानी उस संवैधानिक चीज है या नहीं है, अगर वो कानून जो आया है वो संवैधानिक है या नहीं है, इसका निर्णय कौन करेगा, सुप्रीम कोर्ट, ठीक है। तो अदालत समझ, वित्तीय स्वायत्तता के लिए राजस्व की अलग अलग स्रोत निर्धारित है, ठीक है। आर्थिक स्वतंत्रता या वित्तीय स्वतंत्रता के लिए मतलब लेखा जोखा अगर हम करें, गुड निकाले, पैसा कितना खर्चा हो रहा है, नहीं हो रहा है, उसके अलग अलग निर्धारित है। मूल उद्देश्य जो है, क्षेत्रीय विधि वध सॉरी विविधताओं का सम्मान करते हुए देश की एकता की सुरक्षा और उसको बढ़ावा देना ही क्या है हमारा, ये मौलिक, ये क्या किसमें संघवाद में आता है। अब संघवाद की बुराई देखिए, बुराई अच्छाई तो जान गए आप, अब बुराई क्या है संघवाद की? तो केंद्रीय सरकार का अधिक शक्तिशाली होना, एकदम अगर केंद्र की सरकार ज्यादा शक्तिशाली है तो मतलब कुछ भी कर सकते हो, कोई भी कानून लाएगी पास करा लेगी, कुछ भी लाएगी पास करा लेगी, कोई बोलने वाला नहीं है। तो अधिक संघवाद सरकार की जो बुराई है, अधिक शक्तिशाली होना, यानी आपको याद है मोदी जी, ठीक है, जब नोटबंदी किए थे 8 नवंबर 2016 को, ठीक है, मतलब नोट को 500 और 1000 का बंद कर दिए थे, ठीक है, तो इससे फायदा क्या हुआ? हमको तो नहीं लगता कोई फायदा हुआ, सारा का सारा पैसा आ गया। तो ये क्या था, इसका कोई विरोध क्यों नहीं कर पाया? क्योंकि सरकार उस समय बहुत मजबूत थी, अपने बलबूते की सरकार थी, ठीक है। तो ये जो है संघवाद की बुराइयां, पहला लाइन आपको समझ में आया होगा कि केंद्र सरकार का अधिक शक्तिशाली हो जाना क्या है, संघवाद की बुराइयां है। अगला है संविधान संशोधन का अधिकार केवल केंद्र पर ही प्राप्त होता है, ठीक है, संविधान संशोधन का अधिकार केवल केंद्र को ही प्राप्त है, यानी संविधान में वो अपने हिसाब से अगर संशोधन कर देगा, ये बुराई है या नहीं है? मान लीजिए संविधान को संशोधन करना है तो जनता के हित या एक से अधिक दलों का मेलजोल से होगा, ठीक है, लेकिन अगर अधिक शक्तिशाली हो गया तो वो अपने अकॉर्डिंग कर लेगा, ठीक है, तो उनको जो अच्छा लगे वही कर लेगा, कोई भी नेता रहेगा वो अपने हिसाब से बना लेगा अपना कानून। अगला है संसद को अधिक अधिकार दे देना, ठीक है, ज्यादा संसद को अधिकार दे देना, ये संघवाद की क्या है, बुराइयां है। मतलब संसद को, मतलब जो कानून बना रही है संसद, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति मिलकर, उसको ज़्यादा अधिकार नहीं देना, मतलब दे देना तो ये बुराई हो जाएगी। धन संबंधी अधिकारों का केंद्र के पास अधिक होना, यानी जितना भी भारत का राजस्व है या भारत की संपत्ति है उस पर सबसे ज़्यादा अधिकार किसका दे देना, केंद्र का दे देना, ये बुराइयां है। उसके बाद है केंद्र सरकार का राज्य सरकार को मामलों में आवश्यक हस्तक्षेप कर देना, यानी राज्य सरकार, देखिए सबका अलग अलग कल्चरल और अलग अलग राज्य का विविधता होता है। अगर मान लीजिए कि उस राज्य के सरकार में हस्तक्षेप कर देगी केंद्र सरकार, ये इसका बुराई है। तो हस्तक्षेप कब कर सकती है, जब केंद्र सरकार बहुत मजबूत होगा, राज्य सरकार कमजोर होगी, उस संदर्भ में हस्तक्षेप कर सकती है, ठीक। आगे आइए, आगे है कि संघवाद के प्रकार क्या है, संघवाद के प्रकार, साथ आकर संघ बनाना और साथ लेकर संघ बनाना, आकर और लेकर, मतलब ये संघवाद के क्या है, प्रकार है। बहुत बढ़िया। आगे कह रहा कि साथ आकर संघ बनाना अब क्या है, तो दो या दो से अधिक स्वतंत्र इकाइयों को साथ लेकर एक बड़ी इकाई का गठन, सभी स्वतंत्र राज्यों की सत्ता एक समान होती है, जैसे ऑस्ट्रेलिया, संयुक्त राज्य अमेरिका। यहां देखिए साथ आकर, ठीक है, दो या अधिक स्वतंत्र इकाई, स्वतंत्र मतलब जिस पर किसी का शासन न हो, यानी जहां लोकतंत्र हो, राजतंत्र नहीं हो। तो स्वतंत्र इकाइयों को साथ लेकर एक बड़ी इकाई का गठन। सभी स्वतंत्र राज्यों की सत्ता एक समान होती है, जैसे ऑस्ट्रेलिया हो गया, संयुक्त राज्य अमेरिका हो गया। तो आप ऑस्ट्रेलिया की राजधानी और अमेरिका की राजधानी दोनों हमको कमेंट बॉक्स में कर दीजिएगा, ठीक है। आप लोग कमेंट बॉक्स में अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया की राजधानी दोनों कर दीजिएगा। आगे है कि साथ लेकर संघ बनाना, यहाँ साथ आकर है, यहाँ साथ लेकर है, दोनों अलग अलग है। एक बड़े देश द्वारा अपनी आंतरिक विविधता को ध्यान में रखते हुए, विविधता मतलब अलग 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 विविधता, यानी कि बिहार जैसे मान लेते हैं कि अगर भारत का बात करें तो यूपी की अलग विविधता है, बिहार का अलग है, महाराष्ट्र का अलग है, बंगाल का अलग है, असम, मेघालय, ये सब का क्या है, अलग अलग है। तो उस सारे विविधताओं को लेकर ध्यान में रखते हुए राज्यों का गठन कर लेना, ठीक है। और केंद्र अधिक शक्तिशाली होता है, जैसे भारत और जापान। भारत में क्या है, अलग अलग विविधता है, ठीक है। मान लेते हैं ऐसे विविधता आप समझिए, जैसे बिहार का और उत्तर प्रदेश मान लेते हैं तो छठ बहुत महत्वपूर्ण है, लेकिन महाराष्ट्र का उतना महत्वपूर्ण नहीं है। महाराष्ट्र में गणेश उत्सव मनाया जाता है, जबकि बंगाल में अभी नवरात्र चल रही है तो नवरात्र मनाया जाता है ज़्यादा स्तर पर। वैसे बिहार में भी मनता है, लेकिन ज़्यादा कहाँ है नवरात्रा, ठीक है, ये कहाँ है, बंगाल में। कहाँ है, बंगाल में, ठीक। उसी प्रकार पोंगल, ओनम, पोंगल कहाँ की त्यौहार है, पूछ देगा आपसे। चलिए लिखिए पोंगल और ओनम, ठीक, ओनम। तो पोंगल है डियर तमिलनाडु। पोंगल कहाँ की है, तमिलनाडु का त्यौहार है, जबकि ओनम किसका है, केरल का है, ठीक है। ये दोनों आप याद कर लीजिएगा। पोंगल कहाँ की है, तमिलनाडु, और ओनम कहाँ की है, केरल, ठीक है। आइए आगे, आगे कह रहा है कि एकात्मक और संघात्मक सरकारों के बीच का अंतर। एकात्मक और संघात्मक सरकार के बीच का अंतर क्या है, तो एकात्मक शासन व्यवस्था क्या है, इसमें केंद्र सरकार शक्तिशाली होता है, समझ रहे। एकात्मक और संघात्मक के बीच का अंतर क्या है, तो एकात्मक शासन व्यवस्था में क्या होती है, इसमें केंद्र सरकार यानी दिल्ली की सरकार, दिल्ली की सरकार it means मतलब केजरीवाल की पार्टी नहीं, दिल्ली की सरकार का संदर्भ में हम बात कर रहे हैं कि लोग सेंट्रल की सरकार, जैसे नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री है तो दिल्ली में उनकी सरकार है, तो इसमें केंद्र सरकार जो है अधिक शक्तिशाली होती है। इसके अंतर्गत संविधान संशोधन केंद्र सरकार के पास रह सकती है। अब सब बताइए, संविधान संशोधन जब केंद्र सरकार के पास रहेगी तो कुछ भी संशोधन कर सकते हैं वो, ठीक है। आज से कर देंगे ये हो गया, आज से वो हो गया, तो कुछ भी कर सकते हैं। तो ये एकात्मक और अंतर बता रहे हैं। तो एकात्मक शासन का ये आप ध्यान रखिएगा कि एकात्मक में क्या क्या होते हैं, इसमें केंद्र सरकार शक्तिशाली होता है। दूसरा है इसके अंतर्गत संविधान संशोधन केंद्र सरकार कर सकती है, ठीक है। तीसरा पॉइंट है इसका, शक्तियां एक जगह पर केंद्रित होती है, एक ही आदमी के पास या एक ही जगह शक्ति जो है वो केंद्रित रहेगी, ठीक है।
आगे है, इनमें एक ही नागरिकता होती है, मतलब अलग-अलग नागरिकता नहीं होती, एक ही नागरिकता होती है। जैसे आ, केंद्र सरकार राज्यों की शक्तियां ले सकती है। बताइए, अगर हमारा राज्य का शक्तियां अगर केंद्र सरकार ले लिया तो राज्य के पास तो कुछ रहेगा ही नहीं रहेगा। तो ये क्या है? ये नुकसान है। किसके? एकात्मक, मतलब ये है लेकिन हमारे डेमोक्रेसी के लिए क्या है? नुकसान है, यानी लोकतंत्र के लिए क्या है? नुकसान है। आगे है संघात्मक शासन व्यवस्था। तो इसमें क्या होता है? इसमें केंद्रीय सरकार अपेक्षाकृत कमजोर होती है। संघात्मक में केंद्रीय सरकार जो है कमजोर होती है। इसमें केंद्र सरकार अकेले संविधान संशोधन नहीं कर सकती है, इसलिए संघात्मक होना बहुत ही जरूरी है। शक्तियां कई स्तरों पर स्तरों पर विभाजित होती है। शक्ति कई स्तर पर, मतलब एक केंद्र का सरकार, मतलब मान लेते हैं कि राज्य में भी हो गया तो अलग-अलग शक्तियों का क्या होगा, विभाजित हो जाएगा। कई संघीय व्यवस्था वाले देशों में दोहरी नागरिकता होती है। अब बताइए आप कि दोहरी नागरिकता किस देश के संविधान में है, यानी दोहरी नागरिकता कहाँ की है? तो दोहरी नागरिकता जो है अमेरिका में है। अमेरिका, दोहरी नागरिकता वाला देश कौन है? अमेरिका। ये ऑब्जेक्टिव हम लिखवा रहे हैं और ऑब्जेक्टिव आपको याद रखना है कि दोहरी नागरिकता किस देश की है, तो अमेरिका की है। दोनों स्तरों की सरकारें अपने अधिकार क्षेत्र में क्या होती है? स्वतंत्र होती है, यानी केंद्र भी स्वतंत्र है, राज्य भी स्वतंत्र है। संघवाद में यही होता है। नीतीश बाबू कुछ कर सकते हैं, योगी बाबू कुछ कर सकते हैं, चाहे कोई भी और स्टेट की, मान लीजिए केजरीवाल कुछ और कर सकते हैं। केजरीवाल तो अब रहे नहीं दिल्ली के मुख्यमंत्री, ठीक है। तो ये दोनों स्तर हो, जैसे नरेंद्र मोदी जी अलग कर सकते हैं, योगी जी अलग कर सकते हैं, नीतीश बाबू अलग कर सकते हैं, तो दोनों सरकारें जो है अपने अपने अधिकार में क्या होती है, स्वतंत्र होती है, अलग अलग निर्णय ले सकती है। आगे है कि भारत की संघीय व्यवस्था में बेल्जियम से मिलती जुलती एक विशेषता है और उससे अलग एक विशेषता है। कहने का मतलब भारत की जो संघीय व्यवस्था है, ध्यान दीजिएगा, भारत की संघीय व्यवस्था में बेल्जियम से मिलती हुई, बेल्जियम एक छोटा सा देश है, आपको हम बताए हुए थे, ठीक है। और बेल्जियम की राजधानी आप कमेंट में करिए तो, राजधानी, बेल्जियम की राजधानी कहाँ है, आप लोग जल्दी बताइए, ठीक है। तो कमेंट कर दीजिएगा। मिलती जुलती एक विशेषता और उससे अलग एक विशेषता है। बेल्जियम से मिलती जुलती एक विशेषता क्या है? अब भारत में बेल्जियम से मिलती जुलती विशेषता यह है कि दोनों देशों में संपूर्ण देश के लिए एक संघ सरकार का गठन है। यानी दोनों देशों में क्या है, संघीय व्यवस्था है, यानी राज्य सरकार अलग लेवल पर काम करेगी और विधानसभा अलग लेवल पर काम करेगी। आगे बेल्जियम से मिलती जुलती अलग अलग एक व्यवस्था, अलग एक व्यवस्था। तो अलग विशेषता यह है कि बेल्जियम की केंद्र सरकार की अनेक शक्तियां देश के दो क्षेत्रीय सरकारों को सुपुर्द कर दी गई है, जबकि भारत में केंद्र सरकार अनेक मामलों में राज्य सरकार पर नियंत्रण रखती है। फिर से समझेंगे हम, देखिए ध्यान से समझिए।
कह रहा है कि अलग विशेषता यह है कि बेल्जियम की केंद्र सरकार की अनेक शक्तियां, यानी बेल्जियम का जो केंद्र सरकार होगा उनकी अनेक शक्तियां दो क्षेत्रीय सरकारों को सुपुर्द कर दी गई है, जबकि जबकि भारत में केंद्र सरकार अनेक मामलों में राज्य सरकार पर नियंत्रण रखती है। मतलब बहुत सारे मामलों में जो है केंद्र सरकार वो राज्य सरकारों पर क्या रखती है, नियंत्रण रखती है। ठीक, आइए आगे। आगे है कि भारत में संघीय व्यवस्था, भारत की संघीय व्यवस्था कैसी होनी चाहिए? तो एक बहुत ही दुखद और रक्त रंजित विभाजन के बाद, यानी दुखद मतलब और रक्त रंजित यानी मतलब मार काट, आदमी को मारा गया होगा, काटा गया होगा, जैसे भारत और पाकिस्तान का अलग हुआ उस समय आप यहाँ से हिंदुओं को मारा जा, यहाँ मुस्लिमों को मारा जाता था, वहाँ से हिंदुओं को मारा जाता, रक्त रंजित मतलब बहुत लोगों का जान गया है। विभाजन के बाद भारत क्या हुआ, आज़ाद हुआ, और आज़ादी के कुछ समय बाद ही अनेक स्वतंत्र रजवाड़ों का भारत में विलय हो गया। अब राजो रजवाड़ों का देश, अब बताइए जैसे कि हैदराबाद, ठीक है, ये भी स्वतंत्र राज्य हुआ करता था, ये भी भारत में मिलाया गया है। और किस लिए, कैसे मिलाया गया है, तो पुलिस कार्रवाई के द्वारा मिलाया गया है। इसको याद रखिएगा, पुलिस कार्रवाई, पुलिस कार्रवाई के द्वारा हैदराबाद को मिलाया गया है। और मिलाया किसने है, तो सरदार पटेल जी ने, क्योंकि प्रांतीय समिति के सदस्य थे ये, ठीक है, संघीय समिति और राज्य के, राज्य को बन सरदार पटेल, इसीलिए इनको भारत का लौह पुरुष कहा जाता है और भारत का बिस्मार्क भी कहा जाता है। किनको? सरदार वल्लभ भाई पटेल को। याद रखिएगा ऑब्जेक्टिव, भारत का बिस्मार्क, ठीक, और भारत का लौह पुरुष भी किनको कहा जाता है? सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को कहा जाता है। ये क्वेश्चन आप याद रखिएगा, ठीक। आगे है कि संविधान में मौलिक रूप से दो स्तरीय शासन व्यवस्था का प्रावधान किया गया था, संघ सरकार यानी केंद्र सरकार और राज्य सरकार। केंद्र सरकार को पूरे भारतीय संघ का प्रतिनिधित्व करना था, यानी केंद्र सरकार पूरे राज्य देश का प्रतिनिधित्व करता था। बाद में पंचायत और नगर पालिकाओं के रूप में संघीय शासन का एक तीसरा भी जोड़ा गया था। गुड, ठीक है। आगे है कि भारतीय संविधान में केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों का बंटवारा, ठीक है, भारतीय संविधान में केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों का क्या हो गया है, बंटवारा हो गया है। यानी संविधान में स्पष्ट रूप से केंद्र और राज्य सरकारों के बीच विधायी अधिकारों को, ठीक है, तीन हिस्सों में बांटा गया है। और ये तीन हिस्सा क्या है, यानी केंद्र और राज्य के बीच, केंद्र और राज्य के बीच जो शक्ति है वो तीन हिस्सों में बांटा गया है, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची, ठीक है। अब आइए, सूची है तो यहां से हम क्लियर करते हैं। संघ सूची में कौन आएंगे, केंद्र।
केंद्र से संबंधित है संघ सूची। राज्य सूची में कौन है? राज्य। और समवर्ती सूची में कौन है भैया? केंद्र और राज्य दोनों है, ठीक है। बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल हम आपको बताए हैं और याद रखिएगा। संघ सूची में कौन? सिर्फ केंद्र, यानी संघ सूची में वही आएंगे केंद्र सरकार के जो अंतर्गत आती है वो आएंगे। जैसे डाकिया आप समझते हैं, ये केंद्रीय सरकार का है, ठीक है, ये केंद्र सरकार का है। रेल समझते हैं, रेलगाड़ी सिर्फ सिर्फ कौन काम कर सकती है? केंद्र सरकार। कभी सुने हैं कि यूपी सरकार ने के, ट्रेन लॉन्च किया, बिहार सरकार ने ट्रेन लॉन्च किया? नहीं कर सकती है, क्योंकि ये किसके हाथों में है? केंद्र सरकार के हाथों में है। तो संघ सूची में है। अगर पूछेगा रेल किस में है तो संघ सूची में है। राज्य सूची के अंतर्गत पुलिस आते हैं, पुलिस, ठीक है। पुलिस किसके अंतर्गत है? राज्य सूची के अंतर्गत, क्योंकि इस पर राज्य का अधिकार होता है। Bihar police, UP police, MP police, Delhi police, ठीक है, ये सब राज्य सरकार के अंतर्गत आते हैं। क्या? तो राज्य सूची। और समवर्ती सूची में वो दोनों, जैसे शिक्षा, शिक्षा किसका संबंधित है? तो शिक्षा है समवर्ती सूची से, याद रखिएगा। पूछेगा क्वेश्चन कि बताइए शिक्षा का संबंध किस सूची से है? समवर्ती सूची से। और समवर्ती सूची में कौन काम करता है? दोनों, केंद्र और राज्य दोनों, जबकि राज्य सूची में सिर्फ राज्य और संघ सूची में केंद्र। तो I hope कि समझ गए। केंद्र यानी रेल किसके, डाकिया किसके? केंद्र सरकार के अंतर्गत। पुलिस कहाँ काम करती है भाई? राज्य सरकार के अंतर्गत। शिक्षा किसमें है? समवर्ती, क्योंकि शिक्षा पर दोनों का अधिकार है, केंद्र का भी और राज्य का भी। जैसे आप मान लीजिए कोई यूपी बोर्ड के होंगे, ठीक है, कोई बिहार बोर्ड के होंगे या अदर स्टेट के बोर्ड के होंगे, और कोई सीबीएसई होंगे। तो सीबीएसई सेंट्रल है, ये राज्य स्तरीय है, तो सब जगह पढ़ाई हो रहा है। तो शिक्षा पर किसका अधिकार है? दोनों का। तो शिक्षा किसके अंतर्गत आएंगे बताइए जल्दी से? समवर्ती सूची। आगे है संघ सूची। आइए हम समझा दिए हैं आपको, अब फिर समझिए। संघ सूची में प्रतिरक्षा, विदेशी मामले, बैंकिंग, संचार और मुद्रा जैसे राष्ट्रीय महत्व विषय है। यानी राष्ट्र स्तर पर जो आएंगे वो किस पे आएंगे? संघ सूची में। पूरे देश के लिए इन मामलों में एक तरह की नीतियों की जरूरत है। इसी कारण इन विषयों को एक संघ सूची में डाला गया है। क्लियर हो रहा है? पूरे देश में इन मामलों को एक तरह की नीतियों की जरूरत है, इसी कारण इन विषयों को संघ सूची में डाला गया है। आगे है कि संघ सूची में वर्णित विषयों के बारे में कानून बनाने का अधिकार सिर्फ किसके पास है? केंद्र सरकार के पास है। यानी अगर कोई वस्तु जो केंद्र सरकार यानी कि जो संघ सूची में है उस पर सिर्फ और सिर्फ कानून कौन बना सकती है? केंद्र बना सकती है। इस पर सिर्फ कौन सरकार बना सकती है? केंद्र बना सकती है। ठीक है, किस पे? संघ सूची पे। पहले इसमें संतानवे विषय थे, परंतु वर्तमान में ये सौ है, ये याद रखिएगा। पहले कितने थे? संतानवे, अब कितने हैं? सौ विषय। संघ सूची में पहले संतानवे थे, अब कितने हैं? सौ है। ठीक, आगे है राज्य सूची। क्या है? राज्य सूची। राज्य सूची में पुलिस, अभी बताया हम आपको थोड़ी देर पहले, राज्य सूची में पुलिस, व्यापार, वाणिज्य, कृषि और सिंचाई जैसे प्रांतीय शासन का महत्व है। यानी प्रांतीय मतलब उस राज्य के स्तर पर <coughs> <coughs> जो महत्व है, सॉरी, वाणिज्य, कृषि और सिंचाई जैसे प्रांतीय स्तरीय पर किसका महत्व है? राज्य का, तो वो राज्य सूची के अंतर्गत आएंगे। आगे है, राज्य सूची में वर्णित विषयों के बारे में सिर्फ राज्य सरकार ही कानून बना सकती है, ठीक है। यानी राज्य सूची में वर्णित जो विषय है उस पर कौन? राज्य राज्य सरकार बना सकती है। जैसे संघ सूची में जो वर्णित है उस पर केंद्र बना सकती है, राज्य सूची पर है जो राज्य बना सकती है, और जो समवर्ती सूची में है उस पर केंद्र और राज्य दोनों बना सकती है। क्लियर है? आइए आगे। पहले इसमें छियासठ विषय थे, परंतु अभी इकसठ है, ठीक है। तो राज्य सूची में जो है पहले कितने थे? छियासठ, लेकिन अब कितने हैं? इकसठ। अब बताइए, अभी थोड़ी देर पहले हम आपको बताए हैं संघ सूची में पहले कितने थे? कितने थे? कितने थे बताइए? संतानवे। अब कितने हैं? सौ, ठीक है, क्लियर है। आगे समवर्ती सूची, ठीक, तो समवर्ती सूची में शिक्षा बताएं हम आपको, वन, मजदूर संघ, मजदूर संघ यूनियन लेबर का, विवाह, गोद लेना और उत्तराधिकार जैसे विषय है जो केंद्र के साथ राज्य सरकार की साझा दिलचस्पी आते हैं। केंद्र के साथ कौन है? राज्य। केंद्र के सरकार कौन? केंद्र के साथ कौन है? राज्य, ठीक है, जोड़ दीजिएगा इस पे। इन विषयों पर कानून बनाने का अधिकार राज्य सरकार और केंद्र सरकार दोनों को है, ठीक है, क्लियर किए थे, वही लाइन है। लेकिन जब दोनों कानून टकराव हो तो केंद्र सरकार द्वारा बनाया गया कानून ही मान्य होता है। अब यहां देखिए, अगर समवर्ती सूची में जो विषय है उस पर केंद्र और राज्य दोनों कानून बना सकते हैं, क्लियर है। लेकिन अगर उस पर टकराव होगा, ठीक है, यानी केंद्र और राज्य के बीच अगर कुछ होता है इस पे, तो उसका जो कानून है तो केंद्र सरकार द्वारा बनाया कानून ही मान्य होता है। क्लियर है? किसके द्वारा क्लियर होगा? केंद्र सरकार का प्रभाव, दोनों कानून बना सकती है। लेकिन अगर कारणवश कोई, मान लीजिए कोई टकराव हुआ तो उस पर किसका कानून महत्व रखेगा? किसका? केंद्र का। पहले इसमें सैंतालीस विषय थे, अब परंतु इसमें बावन है। ये विषय याद रखिएगा, पहले इसमें सैंतालीस थे, अब कितने हैं? बावन है, ठीक। आगे है अवशिष्ट शक्तियां, वे विषय जो ऊपर से तीन सूचियों में नहीं है तथा जिनका कानून बनाने का अधिकार केंद्र सरकार को है। यानी संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची में जो नहीं रहेगा उस पर कानून बनाने की अवशिष्ट शक्तियां, उस पर कानून कौन बनाएगा? केंद्र सरकार बनाएगी। क्लियर है? यानी केंद्र सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची में जो नहीं रहेगा वो अवशिष्ट शक्तियों के अंतर्गत आएंगे। आगे संघीय व्यवस्था कैसे चलती है? भाषाई राज्य, भाषा अलग अलग राज्य, यूपी का अलग, बिहार का अलग, ठीक है, बंगाल का अलग, महाराष्ट्र का अलग, ठीक है, गुजरात का अलग, सबका भाषा अलग अलग है। तो भाषाई राज्य, भाषा के आधार पर प्रांतों का गठन हमारे देश में पहली और एक कठिन परीक्षा है, पहेली होगी, ठीक है, पहली और कठिन परीक्षा थी, पहली और एक कठिन, ठीक है।
नए राज्यों को बनाने के लिए कई पुराने राज्यों की सीमाओं को बदला गया। नया राज्य बनाने के लिए अब जैसे मान लीजिए कि बिहार से झारखंड अलग हुई, उत्तर प्रदेश से उत्तराखंड अलग हुआ, मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ अलग हुआ, अभी वर्तमान में तेलंगाना 2014 में अलग हुआ था किससे, आंध्र प्रदेश से। तो अलग अलग सीमाएं बदली। जब एक भाषा के आधार पर राज्यों का निर्माण की मांग उठी तो राष्ट्रीय नेताओं को डर था कि इससे टूट जाएगा। ठीक है, जब भाषा के आधार पर मांग उठी तो स्वाभाविक बात है टूट ही जाएगा। मान लीजिए बिहारी कहेंगे हम अलग देश बनाएंगे, या बिहार में ही अलग अलग, मान लीजिए यूपी में भी अलग अलग लोग अलग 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 जिला के अलग भाषा बोलते हैं, तो सब कहेंगे कि हम अलग अलग राज्य बनाएंगे, तो इससे क्या होगा, देश तो टूट हो जाएगा, खंडित हो जाएगा। यही यही भाषाई राज्य का क्या था, सबसे बड़ा का मतलब डिफॉल्ट था। केंद्र सरकार ने कुछ समय के लिए राज्यों को पुनर्गठन टाला, परंतु हमारा अनुभव बताता है कि देश ज़्यादातर मजबूत और एकीकृत हुआ है। ठीक है, चलिए आइए आगे। आगे है कि भारत की भाषा नीति। ठीक है, भारत की भाषा नीति, भारत के संघीय ढांचे की दूसरी परीक्षा भाषा तीन को लेकर हुई है, नीति सॉरी भाषा नीति को हुई है। भाषा के संघीय ढांचे दूसरी परीक्षा भाषा नीति को हुई है, यानी भाषा अलग अलग आधार पर। भारत में किसी एक भारत में किसी एक भाषा को राष्ट्रभाषा का दर्जा न देकर हिंदी और अन्य 21 भाषाओं को अनुसूचित भाषा का दर्जा दिया गया है। समझेंगे यहाँ भारत में टोटल कितने राष्ट्रीयकृत भाषा है, 22। अब राष्ट्रीय लैंग्वेज है कोई? नहीं, राष्ट्रीय लैंग्वेज हमारा नहीं है। आप लोग ध्यान से सुनिए, आप पढ़ते होइएगा कि हिंदी हमारा राष्ट्रीय लैंग्वेज है, नहीं, हिंदी हमारा राज राजकीय भाषा है, राजकीय भाषा है हिंदी, क्योंकि हिंदी जो है राजकीय भाषा का दर्जा दिया गया है, राष्ट्रीय भाषा हमारे देश में नहीं है। क्योंकि अगर राष्ट्रीय भाषा रहेगी तो हर एक राष्ट्र में बोला जाएगा, हर एक हर एक राज्य में। तो बताइए क्या हिंदी हर एक राज्य में बोली जाती है? नहीं, हिंदी केवल केवल नौ राज्यों में बोली जाती है। ठीक है, हिंदी, ठीक, कितने राज्यों में? नौ राज्यों में। आप उंगली पर ही गिन सकते हैं, यूपी, बिहार, दो हुआ, यूपी, बिहार, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, दिल्ली। कितने राज्य हो गए? आठ, नौ राज्य। ठीक है, और एक केंद्र शासित, सॉरी दिल्ली, और एक और राज्य है वो, वो राजस्थान हम बोले हैं, अच्छा छत्तीसगढ़, ठीक है, चलिए, और मध्य प्रदेश, यूपी, बिहार, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, ठीक है, उसके बाद हिंदी दिल्ली में बोली जाती है। और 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 एक राज्य छूट गया होगा, आप लोग याद करवाइए। ठीक है, तो हिंदी केवल इन्हीं राज्यों में बोली जाती है। ठीक, तो अंग्रेजी को राजकीय भाषा के रूप में मान्यता दी गई, विशेषकर गैर हिंदी भाषी प्रदेशों को देखते हुए, यानी जहां हिंदी नहीं बोली जाती है, जैसे दक्षिण की तरफ, यानी दक्षिण में तमिलनाडु, कर्नाटका, केरल, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, इसमें हिंदी बोली जाती है? नहीं बोली जाती है, तो उसका क्षेत्रीय लैंग्वेज बोला जाता है। तो इसलिए उस भाषा को देखते हुए इंग्लिश भी वहाँ किया गया कि जो भी दूसरे स्टेट से जाएंगे वो इंग्लिश की जानकार होंगे तो इंग्लिश समझ पाएंगे। ठीक है, और भाषा बाईस या आठवीं अनुसूची में है। कितनी अनुसूची में है? आठवीं अनुसूची में बाईस भाषा है, इसको आप नोट कर लीजिएगा, ये क्वेश्चन पूछता है, बहुत पूछता है। सभी राज्यों की मुख्य भाषा का विशेष ख्याल रखा जाएगा, ठीक है, बहुत बढ़िया। सभी राज्यों की मुख्य मुख्य भाषा का विशेष ख्याल रखा जाएगा इसमें। हिंदी को राजभाषा माना जाएगा, राजभाषा माना जाएगा, क्लियर है, देख लीजिए, राजभाषा माना जाएगा। हिंदी सिर्फ चालीस फीसदी लगभग भारतीयों की मातृभाषा है, इसलिए अन्य भाषाओं को एक संरक्षक के अनुरूप इसमें उपाय किए गए हैं। बहुत बढ़िया, ठीक है, कितने परसेंट? चालीस प्रतिशत ही बोलते हैं, चालीस प्रतिशत बोलते हैं, मतलब हंड्रेड परसेंट नहीं है तो इसीलिए राष्ट्रीय लैंग्वेज नहीं है। केंद्र सरकार के किसी पद का उम्मीदवार इनमें से किसी भी भाषा में परीक्षा दे सकता है, बशर्ते उम्मीदवार इसका विकल्प के रूप में चुने हो तब। कोई भी भाषा आप बाईस भाषा में से उपयोग कर सकते हैं। आगे है केंद्र राज्य का संबंध कैसा होना चाहिए। तो केंद्र राज्य का संबंध देखिए, सत्ता की साझेदारी की संवैधानिक व्यवस्था वास्तविकता में कैसा रूप लेगी या ज्यादातर इस बात पर निर्भर करता है कि शासन दल और नेता किस तरह की व्यवस्था का अनुसरण करते हैं। यही सत्ता की साझेदारी है केंद्र का, यानी संवैधानिक व्यवस्था वास्तविकता में कैसा रूप लेगी ज्यादातर इस पर निर्भर करता है कि शासक दल और नेता इस व्यवस्था को कैसे है। यानी अगर नेता लोग ठीक रहेंगे तो केंद्र और राज्य दोनों मिलकर चलेगा। मान लीजिए केंद्र में किसी और पार्टी की सरकार है, राज्य में किसी और पार्टी की सरकार है, मतलब उसके अपोजिट में है, अलायंस का हो सकता है या अपोजिट का है, तो हो सकता है कि दोनों में मतभेद हो, कुछ मांगे तो ना दे, ठीक है। तो यही संबंध होना चाहिए, अच्छा होना चाहिए लीडर में। काफ़ी समय तक हमारे यहाँ एक ही पार्टी केंद्र और अधिकार राज्यों का शासन रहा है। इसका व्यवहारिता का मतलब यह हुआ कि राज्य सरकारें ने स्वतंत्रता संघीय इकाई के रूप में अपने अधिकारों का प्रयोग नहीं किया है। क्लियर है? आगे, जब केंद्र और राज्य में अलग अलग दलों की सरकार रही तो केंद्र सरकार ने राज्यों के अधिकतर सॉरी अधिकारों की अनदेखी करने की कोशिश की। ठीक है, अलग अलग राज्य की सरकार है तो हम बता चुके हैं कि आपके अधिकार को अनदेखा हो सकता है। ठीक है, उन दिनों केंद्र अक्सर संवैधानिक प्रावधानों का दुरुपयोग करके विपक्षी दलों को राज्य सरकारों को भंग कर देती थी। ठीक है, आइए आगे। आगे है कि यह संघवाद की भावना के प्रतिकूल काम करता था, काम था। 1990 के बाद यह स्थिति काफी और बदल गई। इस अवधि में देश के अनेक राज्यों में क्षेत्रीय दलों का उदय हुआ। एकदम सही बात है, 1990 के बाद बहुत सारे क्षेत्रीय दल। अगर हम बात करें उत्तर प्रदेश की तो समाजवादी पार्टी 1990, आरजेडी 1990, ठीक है, जेडीयू 1990। तो जितने भी क्षेत्रीय पार्टी थे उनका उदय 1990 के बाद हुआ, क्योंकि जो केंद्र सरकार थी वो ज़्यादा महत्व राज्यों को नहीं देती थी, तो इन राज्यों का उदय हुआ, मतलब इन ए, मतलब कहने का मतलब इन पार्टी का उदय हुआ। ठीक है, चलिए समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष का नाम लिखिए, आरजेडी के अध्यक्ष का नाम और जेडीयू के अध्यक्ष का नाम जल्दी जल्दी आप लोग लिख दीजिएगा कमेंट में।
ठीक है, और इनका चुनाव चिन्ह भी पूछता है दोस्तों, चुनाव चिन्ह, ठीक है, चुनाव चिन्ह। आप बताइएगा समाजवादी पार्टी का चुनाव चिन्ह क्या है, आरजेडी का चुनाव चिन्ह और जेडीयू का चुनाव चिन्ह क्या है, ठीक है। अनेक राज्यों में क्षेत्रीय दलों का उदय हुआ, यही दौर था केंद्र में गठबंधन सरकार की शुरुआत का, ठीक है। गठबंधन की सरकार का क्या हो गया, शुरुआत। चूंकि किसी एक दल को लोकसभा में स्पष्ट बहुमत नहीं मिला, लोकसभा में अगर स्पष्ट बहुमत ना मिलेगा तो क्या करना होगा, गठबंधन करना होगा आपको। जैसे अभी गठबंधन की सरकार चल रही है, बीजेपी, ठीक है, BJP plus JDU plus TDP, ठीक है, और बिहार की बात करें तो चिराग जी की पार्टी है एक एलजेपी, ठीक है। यूपी में आप जाइएगा तो यूपी में निषाद पार्टी, ठीक है, ये सब पार्टी की क्या है, सरकार चल रही है केंद्र में, मतलब मिली जुली सरकार चल रही है। इसलिए प्रमुख राष्ट्रीय पार्टी को क्षेत्रीय दलों समेत अनेक पार्टियों का गठबंधन बनाकर सरकार बनानी पड़ी थी। बहुत बढ़िया, ठीक, आइए आगे। इसमें सत्ता, इसमें सत्ता की साझेदारी और सरकारों की स्वतंत्रता का आदर करने की नई संस्कृति पनपी, ठीक है, बहुत बढ़िया, ठीक है, अच्छा लग रहा है, ठीक। तो इस प्रवृत्ति को सुप्रीम कोर्ट ने एक बड़े फैसले से यह भी बदल दिया और इस फैसले के कारण राज्य सरकारों को मनमाने ढंग से भंग कर दिया, ठीक है, यानी राज्य सरकार मनमाना तरीका से कुछ भी नहीं कर सकती थी, भंग करके केंद्र सरकार के लिए मुश्किल हो गया। इस प्रकार आज संघीय व्यवस्था के तहत सत्ता की साझेदारी संविधान लागू होने के तत्काल बाद का दौर की तुलना में ज़्यादा प्रभावी है, ठीक है। हम्म। आगे गठबंधन सरकार, ठीक है, एक से अधिक राजनीतिक दल द्वारा मिलकर बनाई गई सरकार को गठबंधन सरकार करते हैं, ठीक है। एक से अधिक यानी एक पार्टी से अधिक अगर मिल गए तो क्या हो गया, गठबंधन, यानी दो पार्टी हो गए, उन दोनों की प्रकार गठबंधन की सरकार कहते हैं, ठीक है। अनुसूचित भाषा है, अभी बताया है बाईस भाषा वे बाईस भाषा है जिन्हें भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची, ठीक है, हम आपको बता चुके थे क्या अनुसूची, आठवीं अनुसूची में रखा गया है, अनुसूचित भाषाएं कहते हैं, ठीक। आगे है भाषाई राज्य क्यों, अब क्यों है भाषाई राज्य, तो राज्यों की भी अपनी राजभाषाएं हैं, राज्यों का अपना अधिकांश काम अपनी राजभाषा में ही क्या हो होता है। बहुत बढ़िया, राज्यों की भी अपनी राजभाषाएं हैं, राज्यों का अपना अधिकांश काम अपनी राजभाषा में होता है। बहुत बढ़िया। संविधान के अनुसार सरकारी कामकाज की भाषा के तौर पर अंग्रेजी का प्रयोग 1965 में बंद हो जाता चाहिए था, पर अनेक गैर हिंदी भाषी प्रदेशों ने मांग की कि अंग्रेजी का प्रयोग जारी रखा जाए, ठीक है। अंग्रेजी को ख़त्म कर दिया गया था 1965 में, लेकिन जिस राज्य में हिंदी नहीं बोला जाता है या जिसका जिस राज्य का कामकाज जो है अंग्रेजी के तहत होता है, उस राज्यों ने मांग किया कि नहीं, इस राज्य को क्या करना है, मतलब हिंदी भाषी प्रदेशों ने मांग की, हिंदी भाषी प्रदेशों ने मांग की थी कि अंग्रेजी का प्रयोग जारी रखा जाएगा, ठीक है।
देखिए आगे, तमिलनाडु में इस मांग ने उग्र रूप से भी ले लिया था और केंद्र सरकार ने हिंदी के साथ साथ अंग्रेजी राज्य को राजकीय भाषा का प्रयोग अनुमति देकर इस विवाद को क्या कर दिया, सुलझा दिया। यानी अब इंग्लिश को खत्म होने वाली थी तो किसने, अभी बताया था हम आपको कि दक्षिण भारत में नहीं बोला जाता, तो तमिलनाडु राज्य ने इसका क्या किया, अनेक उग्र ले लिया और इसको लागू करने करवाया गया। राजभाषा के रूप में हिंदी को बढ़ावा देना बहुत बढ़िया भारत सरकार की नीति बनी हुई थी और इस पर बढ़ावा देने का मतलब यह नहीं कि केंद्र सरकार उन राज्यों को भी हिंदी पर थोप सकती थी जहां लोग कोई और भाषा बोलते हैं। ठीक है, भारतीय राजनेताओं ने इस मामले में जो लचीला रुख अपनाया उसी से हम श्रीलंका की स्थिति, मतलब श्रीलंका जैसी स्थिति में पहुंचने से बच गए। ठीक है, क्योंकि श्रीलंका में भाषा के आधार पर बहुत मारपीट होता था और हो रहा है अभी भी। ठीक, आगे है भारत में भाषाई विविधता। किसमें है? भारत में भाषाई विविधता। उन्नीस सौ इक्यानवे की जनगणना के अनुसार भारत में पंद्रह सौ अलग अलग भाषाएं हैं। ठीक है, कितने भाषाएं हैं? पंद्रह सौ अलग अलग भाषाओं को कुछ मुख्य भाषाओं के समूह में रखा गया है। ठीक है, उदाहरण के लिए भोजपुरी, मगधी, बुंदेलखंडी, छत्तीसगढ़ी, राजस्थानी, भीली और कई अन्य भाषाओं को हिंदी के समूह में रखा गया है। विभिन्न भाषाओं के समूह बनाने के बाद ही भारत में 114 मुख्य भाषाएं हैं। ठीक है, भोजपुरी कहाँ बोला जाता है बताइए? मगधी और बुंदेलखंडी, छत्तीसगढ़ी या राजस्थानी, भीली, ये सब कहाँ बोला जाता है? ठीक है, तो भोजपुरी जानबे करते हैं, बिहार में बोला जाता है, यूपी में बोला जाता है, मगधी भी बोला जाता है बिहार में, बुंदेलखंडी यूपी में बोला जाता है, छत्तीसगढ़ी छत्तीसगढ़ में, राजस्थानी राजस्थान में, भीली वहीं के बाद भारत में 114 मुख्य भाषाएं हैं। ठीक है, इनमें से 22 भाषाओं को संवैधानिक के आठवें अनुच्छेद में अनुसूचित भाषाओं के लिस्ट में रखा गया है। ठीक है, अन्य भाषाओं को अनुसूचित भाषा कहा जाता है। इस तरह के भाषाओं के मामले में भारत दुनिया का सबसे विविध देश है, यानी बहुत सारे भाषाओं बोला जाता है इंडिया में, और ये दुनिया का सबसे बड़ा विविध देश है भारत। आगे, भारत में विकेंद्रीकरण। ठीक, भारत एक विशाल देश है, इसमें कोई डाउट नहीं है कि भारत एक विशाल देश है। ठीक, जहां दो स्तरों वाली सरकार काम चलाना बहुत मुश्किल काम है। भारत में कुछ राज्य तो यूरोप के कई देशों से भी बड़े हैं। यानी आप अगर बात करिएगा उत्तर प्रदेश का सिर्फ, तो उत्तर प्रदेश अकेले पाकिस्तान के बराबर है। अब बताइए, ठीक है, जहां एक देश वहां अपना एक राज्य। ठीक है, यूरोप और बहुत बहुत सारे देश जो है भारत के यूरोप के कई देशों के बराबर एक राज्य ही है। ठीक है, इस मामले में उत्तर प्रदेश तो रूस से भी बड़ा है, इस रूस से बड़ा है उत्तर प्रदेश, नहीं तो ये नहीं। ठीक है, इस राज्य में विभिन्न क्षेत्रों में बोली, खान पान और संस्कृति की विविधता को देखने को मिलती है। रूस बहुत बड़ा है, ये उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश से बड़ा नहीं है रूस। ठीक है, यहाँ पाकिस्तान आप लिख सकते हैं। ठीक, ये गलत टाइपिंग है। ठीक, कई स्थानीय मुद्दे ऐसे होते हैं जिनका निपटारा स्थानीय स्तर पर भी कहा जा सकता है। स्थानीय सरकार के माध्यम से सरकारी तंत्र के लोगों को सीधी भागीदारी सुनिश्चित होती है, इसलिए भारत में सरकार एक तीसरे स्तर को बनाने की जरूरत महसूस हुई है। बहुत बढ़िया। ठीक है, आइए आगे, आगे है पंचायती राज। समझिएगा इसको, बहुत बढ़िया समझिएगा। पंचायती राज हम समझने जा रहे हैं। पंचायती राज से एक से दो क्वेश्चन, दो से चार क्वेश्चन आप मान लीजिए हर एक एग्जाम में पूछा जाता है और आपके बोर्ड के लिए तो बहुत ही महत्वपूर्ण है। गांव के स्तर पर स्थानीय पंचायती राज कहलाता है। अच्छा, पंचायती राज चुनाव लड़ने के लिए कितना वर्ष चाहिए? 21 वर्ष चाहिए बिहार में। कितना चाहिए? 21 वर्ष, ठीक है। पंचायती राज का चुनाव कहीं भी 21 वर्ष चाहिए। दिसंबर उन्नीस सौ बिरानवे में भारतीय संसद ने संविधान के तिहत्तरवें एवं चौहत्तरवें संशोधन, तिहत्तरवें एवं चौहत्तरवें, ये याद रखिए पंचायती राज और ये नगर पंचायत, ठीक, नगर पंचायत से संबंधित है, ठीक। नगर निगम से चौहत्तरवें और पंचायती राज से तिहत्तरवें को मंजूरी प्रदान करने के इसके तहत भारत में स्थानीय स्वशासन निकायों को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया एवं भारत के, भारत में पंचायती व्यवस्था मजबूत बनाया गया। क्लियर है? बहुत बढ़िया, ठीक है। आइए आगे, आगे है उन्नीस सौ बिरानवे में पंचायती राज व्यवस्था का प्रमुख। अच्छा, पंचायती राज दिवस कब मनाया जाता है? चलिए ठीक है, आपसे क्वेश्चन है पंचायती राज दिवस, क्वेश्चन क्या है लिख लीजिएगा। पंचायती राज दिवस 24 <coughs> अप्रैल को मनाया जाता है, ठीक है। और पहली बार पंचायती राज किस राज्य में लागू हुआ? राजस्थान। कहाँ लागू हुआ? राजस्थान। कौन सा जिला? नागौर जिला, ठीक है। राजस्थान का कौन सा जिला था? नागौर जिला। राजस्थान का नागौर जिला जो पंचायती राज पहली बार लागू हुआ नाइनटीन फिफ्टी नाइन में, नाइनटीन फिफ्टी नाइन में, ठीक है। इसको मिटाते हैं, 1959, ठीक, 1959 में पंचायती राज को लागू किया गया। अब बताइए उन्नीस सौ बिरानवे का पंचायती राज व्यवस्था के प्रमुख प्रावधान कह रहे हैं कि अब स्थानीय स्वशासन निकायों में चुनाव नियमित रूप से कराना संवैधानिक बाध्यता है, एकदम सही है। निर्वाचित स्वशासन निकायों के सदस्य तथा पदाधिकारियों के पदों में अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों, पिछड़ी जातियों के लिए सीटें आरक्षित है, ठीक। कम से कम एक तिहाई पद महिलाओं के लिए आरक्षित है, ठीक है। और ये कितने प्रतिशत पंचायती राज में आरक्षण है महिला को? तैंतीस प्रतिशत। दोस्त ये याद रखिएगा, पंचायती राज में महिला को कितना प्रतिशत, सॉरी फिफ्टी परसेंट है। बिहार में कितना है? फिफ्टी परसेंट, ठीक। कितना है? पचास प्रतिशत है पंचायती राज में। पंचायती राज में बिहार में कितना है? फिफ्टी प्रतिशत है। <clears throat> और सब स्टेट में एक तिहाई है, अलग अलग राज्य में है। हर राज्य में पंचायत और नगर पालिकाओं को चुनाव कराने के लिए राज्य चुनाव आयोग नामक संगठन स्थापित किया गया था। यानी कौन चुनाव कराएगा? तो राज्य चुनाव आयोग ही करवाएंगे, ठीक है। राज्य सरकार को अपने राजस्व और अधिकारों का कुछ हिस्सा इन स्थानीय स्वशासन के निकायों को क्या करना पड़ता है? देना पड़ता है।
ठीक, आगे है ग्राम पंचायत। यहाँ देखिए पंचायत हो रही है गांव में, कितना खूबसूरत है ग्राम पंचायत। तो प्रत्येक गांव या ग्राम समूह की एक पंचायत होती है, यही समूह की बात कर रहे हैं, ठीक है, जिसमें कई सदस्य और एक अध्यक्ष होता है। प्रधानाध्यक्ष सरपंच कहलाते हैं। जो गांव का प्रधानाध्यक्ष होते हैं वो क्या कहलाते हैं? सरपंच कहलाते हैं, ठीक है। तो ग्राम कचहरी का प्रधान कौन होता है? ग्राम कचहरी, कचहरी का प्रधान कौन होता है? तो सरपंच होते हैं। कौन होते हैं? सरपंच होते हैं। ग्राम पंचायत का प्रधान कौन होता है? तो मुखिया होता है, ठीक है। ग्राम पंचायत का प्रधान कौन होता है? मुखिया होता है। ग्राम पंचायत का प्रधान कौन होता है? मुखिया होता है, ठीक। आगे है पंचायत समिति, इसका प्रधान कौन होता है? पंचायत समिति का प्रधान कौन होता है? प्रमुख। क्या होता है? प्रमुख, ठीक। तो कई ग्राम पंचायत मिलकर मंडल समिति, पंचायत, पंचायत समिति का गठन करती है। इसके सदस्यों का चुनाव इस इलाके में सभी पंचायत सदस्य करते हैं। यहाँ देखिए ग्राम पंचायतों की समितियाँ कितना बढ़िया है। और यहाँ पे देखिए नियोजन एवं विकास समिति का काम करेगा, जल प्रबंधन समिति का काम होगा, स्वास्थ्य कल्याण समिति, प्रशासनिक समिति, शिक्षा समिति, निर्माण कार्य समिति, ये सभी पंचायतों में किए जाते हैं। अलग अलग पंचायत स्तर पर अलग अलग काम होते हैं, ठीक। आगे है पंचायतों की मुख्य परेशानियां क्या है? तो जागरूकता का अभाव है, एकदम सही बात है, जागरूक नहीं है लोग पंचायत के। पंचायत में जागरूक कैसे बनेंगे? शिक्षी, शिक्षा का जो है कमी रहता है वहाँ पे गांव में, ज़्यादातर लोग शिक्षित नहीं होता है, इसलिए जागरूकता का अभाव पाया जाता है पंचायत में। अगर जो लोग शिक्षित है उस मुख्य धारा से नहीं जुड़े हुए हैं तो उनको जागरूकता नहीं मिल पाएगा, जिनसे वो नहीं समझ पा रहे हैं। धन का अभाव होता है, गांव के लोग, शहरी इतना अमीर तो होते नहीं है गांव के लोग, धन का अभाव होता है। अधिकारियों की मनमानी होती है, ठीक है, आप जानकार ही नहीं है, जान रहा है अधिकारी कि कुछ कर नहीं लेगा तो उसकी मनमानी चलती रहती है। जन सहभागिता की क्या होती है? कमी होती है, लोग सहभागिता नहीं कर सकते हैं, मतलब भाग नहीं लेते। केंद्र और राज्य सरकारों द्वारा समय पर वित्तीय सहायता उपलब्ध नहीं कराना, ठीक है, ये भी कारण है। केंद्र और राज्य सरकार समय समय पर गांव वाले को नहीं दे पाते हैं समय पर, चुनाव नियमित रूप से नहीं होते हैं। आगे है जिला परिषद। किसी जिले की सभी पंचायत समितियों को मिलाकर एक जिला परिषद का गठन होता है। यानी जिला, यानी अगर मान लीजिए आप किसी एक जिला विशेष में रहते हैं, उसके जो पंचायत समिति को मिलाकर जिला परिषद का क्या किया जाता है? गठन किया जाता है। जिला परिषद के अधिकांश सदस्यों का चुनाव होता है। जिला परिषद में उसे जिले के लोकसभा और विधानसभा के लिए चुने गए सांसद और विधायक तथा जिला स्तर की संस्थाओं में कुछ अधिकारियों के सदस्य रूप लेते हैं। जिला परिषद का प्रमुख इस पर, इस परिषद का राजनीतिक प्रधान होता है। जिला परिषद का जो प्रमुख होगा ना, वो जिला परिषद के प्रधान होंगे। जिस प्रकार ग्राम पंचायत का प्रमुख मुखिया होता है, ग्राम कचहरी का सरपंच होता है, पंचायत समिति का प्रमुख होता है, उसी प्रकार जिला जो परिषद का है, ये जिला जिला स्तर पर जो होंगे उसके प्रमुख कौन होंगे? जिला परिषद होंगे गांव के पंचायत का।
नगर निगम, ठीक है। नगर निगम क्या में संविधान संशोधन अभी बताया है, चौहत्तरवें संविधान संशोधन। इस प्रकार स्थानीय शासन वाली संस्थाएं शहरों में भी काम करती है। छोटे शहरों में नगर पालिकाएं होती है, बड़े शहरों में नगर निगम का गठन होता है। बड़े शहर में क्या होता है? नगर निगम का गठन होता है, जबकि छोटे शहर में नगर पालिका होता है। नगर पालिका और नगर निगम दोनों का कामकाज निर्वाचित प्रतिनिधि करते हैं, ठीक है। अगर आगे नगर पालिका का प्रमुख नगर पालिकाओं के राजनीतिक प्रधान होते हैं। नगर निगम के ऐसे पदाधिकारी को मेयर कहते हैं, ठीक है। नगर निगम में आप देखेंगे वार्ड पार्षद होता है, वार्ड पार्षद के जो मुख्य होते हैं वो क्या होते हैं? नगर पालिका यानी मेयर, ठीक है, मेयर। आ, आगे आगे यहाँ पे है आ, पंचायत का दिया गया है डायग्राम है आपके आपके पास कि दिल्ली नगर निगम है ये, आ, राजकोट महापालिका है ये, ठीक है, पटना नगर पालिका जी, ये देखिए स्थापना भी लिखा हुआ है इस सब का, ठीक, अलग अलग प्रकार के अलग अलग पंचायती स्तर पर दिए गए हैं। तो ठीक है, आज हम यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।